हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं BA second year 3rd semester का economics यानी अर्थशास्त्र का syllabus, ठीक है। और जो 3rd semester है उसमें जो पेपर होगा एक ही पेपर होगा और उसका टाइटल है हमारा history of economics thought यानी आर्थिक विचारों का इतिहास। इसमें हम विधानों के जो एक अर्थशास्त्र शास्त्री हैं उनके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, उनके जो थॉट्स हैं, उनके जो विचार रहे हैं, ठीक है, उनके बारे में पढ़ेंगे और कुछ उन्होंने जो भी अपने विचार दिए हैं अर्थशास्त्र में उसको हम कवर करेंगे इसमें, ठीक है। और ये जो है हमारा syllabus, ये यूपी स्टेट की सभी यूनिवर्सिटी का ही syllabus है, ठीक है। एनईपी दो ट्वेंटी ट्वेंटी के तहत इसको जारी किया गया है, पर ये 2024 का अपडेटेड syllabus है बिल्कुल यूपी स्टेट की सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए बीए का। और ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने सेकंड सेमेस्टर में प्रिंसिपल ऑफ मैक्रो economics पढ़ा होगा, है ना, और 3rd semester में पढ़ेंगे हम history of economics thought, ठीक है। तो ये अब हम syllabus पे चलते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में हम इसको समझेंगे। तो इसमें यूनिट फर्स्ट है, यूनिट 8 है इसमें, जिसमें दो पार्ट बने हुए हैं। पार्ट फर्स्ट में देख लेते हैं, पार्ट फर्स्ट में हमारी 4 यूनिट है और पार्ट सेकंड में भी बाकी की 4 यूनिट है, ठीक है। तो टोटल 8 यूनिट है हमारे syllabus में। अब इसमें यूनिट के अंदर भी टॉपिक होते हैं तो उनको देख लेते हैं। तो यूनिट फर्स्ट में हमें पढ़ना है economics thought ऑफ कौटिल्य, मतलब ये विधानों के नाम है, ठीक है। कौटिल्य के जो economics थॉट है, कौटिल्य यानी जो चाणक्य थे चंद्रगुप्त मौर्य के उसमें, ठीक है, उनके जो विचार हैं economics, ठीक है, उनके बारे में पढ़ना है। दादा भाई नौरोजी के बारे में पढ़ना है, आर सी दत्त के बारे में, बी आर अम्बेडकर जी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। उनके जो economics थॉट थे, राम मनोहर लोहिया, गांधीयन economics, मतलब गांधी जी के जो थॉट्स थे economics से रिलेटेड वो पढ़ना है। दीनदयाल उपाध्याय जी के, जी के बारे में पढ़ना है हमें, ए के सेन एंड जे भगवती, इन सब के बारे में जो भी ये विधान है, अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, उनके बारे में हमें पढ़ना है। और ये इंडिया से ही बिलोंग करते हैं सभी, ठीक है। यूनिट सेकंड में पढ़ना है early period, economics thought of Plato and अरस्तु। अरस्तु और प्लेटो के जो economics थॉट थे उनके बारे में हमें इसमें पढ़ना है प्रारंभिक काल में, ठीक है। प्लेटो और अरस्तु का आर्थिक विचार और जो इनके विचार में उचित लागत और उचित मूल्य के सिद्धांत जो हैं वो भी हमें इसमें पढ़ना है यूनिट सेकंड में। नेक्स्ट है हमारा यूनिट थर्ड, जिसमें हमें पढ़ना है व्यापारिकता, ठीक है, व्यापार के बारे में पढ़ना है, इसकी मुख्य विशेषताएं पढ़ना है। थॉमस मुन फिजियोग्रेसी जो है उनके बारे में पढ़ना है, जो उनकी प्राकृतिक व्यवस्था के बारे में और कृषि की प्रधानता के बारे में पढ़ना है। सामाजिक वर्ग है ना, सोशल क्लासेस, डैब्लो इकोनॉमिक, कराधान जो था हमारा कर से रिलेटेड, ठीक है, टर्कोट पेटी, लोके और ह्यूम के आर्थिक विचार। ह्यूम के आर्थिक विचार भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं इस पे भी, तो इनको हमें पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट फोर, जिसमें हमें पढ़ना है क्लासिकल पीरियड में जो भी हमारे अर्थशास्त्री रहे हैं, है ना, उन्होंने जो अपने अपने विचार दिए हैं, सिद्धांत दिए हैं, उसके बारे में। शास्त्रीय काल, ठीक है, क्लासिकल पीरियड। एडम स्मिथ बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता ही है एडम स्मिथ, ठीक है, जिनका श्रम विभाजन पढ़ना है इनका, ठीक है, डिवीजन ऑफ लेबर, मूल मूल्य का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ वैल्यू, पूंजी का संचय, ठीक है, वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन, व्यापार पर विचार, ट्रेड पर विचार, मतलब ट्रेड पर जो भी लोग मतलब इनके विचार थे, आर्थिक प्रगति, डेविड रिकार्डो का मूल्य का सिद्धांत, किराया का सिद्धांत, स्थिर अवस्था, वितरण, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर विचार, ठीक है, थॉमस आर माल्थस के ये जनसंख्या का सिद्धांत और ग्लूट्स का सिद्धांत, जनसंख्या का सिद्धांत भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, थॉमस आर माल्थस का, ठीक है। तो ये हमें इसमें कुछ शास्त्री पढ़ना है, एडम स्मिथ पढ़ना है, ठीक है, डेविड रिकार्डो का मूल्य सिद्धांत पढ़ना है, थॉमस आर माल्थस पढ़ना है, ठीक है। तो ये हमें यूनिट फोर में पढ़ना है। अब चलते हैं इसके पार्ट सेकंड में, इस syllabus के। तो इसमें हमारा यूनिट फाइव, जिसमें हमें जर्मन रोमांटिक और समाजवादी सिसमोंडी, सामाजिक परिवर्तन के कार्ल मार्क्स का डायनेमिक्स जो है हमारा, ठीक है, डायनेमिक्स, कार्ल मार्क्स का डायनेमिक्स ऑफ सोशल चेंज, ठीक है, मूल्य का श्रम सिद्धांत पढ़ना है, ठीक है, अधिशेष मूल्य पढ़ना है, लाभ और पूंजीवादी संकट का सिद्धांत जो है वो पढ़ना है हमें, जेबी के आर्थिक विचार पढ़ना है और जेएस मिल के बारे में पढ़ना है। तो ये हमारे आ, हमारे विधान है, उनके बारे में उनके सिद्धांत जो दिए गए हैं वो हमें इसमें कवर करना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट सिक्स, जिसमें मार्शल एक महान संश्लेषक के रूप में मार्शल के बारे में पढ़ना है, देखा जाए तो इसमें, ठीक है, मूल्य निर्धारण में समय की भूमिका जो उन्होंने बताया है, आर्थिक विधियां जो दी हैं उन्होंने, उपभोक्ता अधिशेष, ठीक है, अधिशेष पर विचार जो दिया है उन्होंने, ठीक है, economics method, ideas on consumer surplus, लोच का सिद्धांत, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आता ही है शॉर्ट में, प्रतिनिधि फर्म, अर्ध अर्ध किराया, पीगू के सिद्धांत, जिसमें पीगो जो है उनके कल्याण अर्थशास्त्र, ये भी अर्थशास्त्री हैं पीगो, ठीक है, उनके कल्याण शास्त्र का सिद्धांत पढ़ना है, और शुम्पीटर भी एक, शुम्पीटर उद्यमी और नवविचारों की भूमिका पढ़ना है इसमें, ठीक है। तो इन सब के बारे में यूनिट सिक्स में हमें पढ़ना है। नेक्स्ट है हमारा यूनिट सेवन, जिसमें हमें पढ़ना है सीमांतवादी यानी मार्जिनलिस्ट्स, यानी सीमांतवादी, जिसमें हमें सीमांतवाद के जो अर्घदूत जो रहे हैं, ठीक है, ये भी विधान है अर्घदूत, जो सीमांतवाद के जो अर्घदूत रहे हैं उनके बारे में पढ़ना है। The precursors of marginalism, उसके बारे में हमें इसमें पढ़ना है। जो है हमारे कॉर्नो गोसेन, सीमांतवादी क्रांति के बारे में इनके जानना है। जुएंस, ये भी हमारे अर्घदूत हैं, ठीक है। वॉरेस, और मैंगर, बूम बॉवर्क, ये भी हमारे अग्रदूत हैं, विक्सेल और फिशर, ठीक है, ये अलग अलग नाम हैं दोनों, ठीक है, इनके बारे में भी पढ़ना है, जिसमें हमें पढ़ना है धन का परिणाम, परिमाण सिद्धांत, विक्स्टीट और वीजर के आर्थिक विचारों के बारे में भी हमें पढ़ना है, ठीक है। इस यूनिट्स में फिशर जो हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और कोरेनो गोसेन, ठीक है। तो ये हमारे सारे ही विधान हैं, ठीक है, इनके बारे में हमें इसमें पढ़ना है और ये सीमांतवाद के अर्घदूत रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा यूनिट एट, जिसमें हमें पढ़ना है कीन्सियन अर्थशास्त्र। कीन्सियन अर्थशास्त्र जो रहे हैं, ठीक है, किन्स और उनकी नीतियाँ पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किन की आर्थिक नीतियों की प्रणाली सिस्टम जो है, ठीक है, वो पढ़ना है। उपभोग अर्थशास्त्र पढ़ना है, अवसाद अर्थशास्त्र, रोजगार सिद्धांत, गुणक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गुणक और किन सिद्धांत के आलोचकों की मान्यताओं के अंतर्गत, ठीक है। तो ये सब हमें पढ़ना है यूनिट एट में। तो यूनिट एट में ओवरऑल देखा जाए तो किन्स के बारे में पढ़ना है। तो ये हमारा syllabus था economics का, ठीक है, जहां हमें सिर्फ और सिर्फ जो हमारे विचारधारक हैं, अर्थशास्त्री कहें, कह सकते हैं हम उन्हें, उनके बारे में जानना है, उन्होंने कौन-कौन से economics से जुड़े हुए सिद्धांत दिए हैं उसके बारे में हमें पढ़ना है इस पूरे syllabus में, ठीक है। और इसका pdf कहाँ मिलेगा syllabus का, तो pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप से, जिसका नेम है Learn with Truth। यहाँ टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर आप सर्च करेंगे तो चैनल आ जाएगा, या फिर इसका लिंक आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी ग्रुप पर ऐड हो सकते हैं और वहाँ पर आपको सारे syllabus के pdf मिल जाएंगे। और जो जिन जिनके पास इंग्लिश है वो इंग्लिश की क्लासेस हमारे चैनल पर चल रही हैं, जिसका Playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर चैनल के Playlist वाले सेशन में भी आपको Playlist मिल जाएगी। वहाँ पर इंग्लिश का एक एक टॉपिक अच्छे से कवर कराया जा रहा है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। और और बाकी सब्जेक्ट का syllabus भी हमारे चैनल पे हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में अपलोड कर दिया गया है। अगर आपको देखना हो अपने दूसरे सब्जेक्ट का syllabus तो आप वहाँ से देख सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिएगा। Thank you for watching.